यह कह सकता हूं दो चीज़े और हुई जिसने विकास को एक गती दी है विकास को एक नई छलांग दी है और यह है पहला है आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर का दिर्बाद है हमने इंफ्रास्रेक्टर को आधुनिक बनाने के दिशा में बहुत बड़े कदम उठाए हैं और दूसरी तरफ सामान ये मानवी के जीवन में जो बादाएं है ईज अब लिविंग का हमारा जो सपना है उस पर भी हमने उतना ही बल दिया है पिछले एक दसक में अभूत पर वह इंफ्रास्रेक्टर का विकास हुआ है रेल हो रोड हो एरपोर्ट हो पॉर्ट हो ब्रॉड्मेंट के रेक्टिविटी हो गाउं गाउं नए स्कूल बनाने की बात हो जंगलों में स्कूल बनाने की बात हो दूर सुदूर इलाकों में अ का निर्मान चलता हो साथ हजार से जाता अमृत सरोवर बने हो जो लात पंचायतों तक अप्तिकल फाइबर नेटवर्क पहुंचा हो नहरों का एक बहुत बड़ा जान बिछाया जा रहा हो चार करोड़ पक्के घर बनना गरीबों को एक नया आस्रे मिलना तीन करोण ने घर बनाने के संक्वा के साथ आगे बढ़ने की हमारी कोशिज हो हमारा पुर्वी भारत नौर्थिस्ट उसका इलाका आज इंफ्रासेक्टर के लिए जाने जाना लगा है और हमने यह जो कया कल्प किया है उसका सबसे बड़ा जाप समाच के उन वर गोतल हम पह देखता था दलीथ हो पीडी थो छोची तो वन्ची थो पिछढे ओ अधीवासी हो जंगल पाहडों पर रहने वाले अंट उसमा वरेंने में रहा है हमारी कारिशेली में रहा है और उस सबसे सबसे बड़ा लाब मेरे युवाओं को होता है उनको नए ने अवसर मिलते हैं नए ने शेत्र कदम रखने का उसके लिए संभावनाय बन जाती है और वही तो सबसे ज्यादा रोजगार दे रहा है और सबसे ज्यादा रो क्वालिटी अफ लाइफ वो स्वाभावि तो देश के लिए बहुत देता है तो देश का भी दाइत्व हैं कि क्वालिटी आफ लाइफ पे जो उसके प्यक्षा है सरकार की कषिनाई ओस currency की उसकी जो कम हो जहां सरकार की जरुवत हो बहां अभाम रहो और जहां सरकार की बेव कारण प्रभाव भी नहों इस प्रकार की वबस्ताक पर हम प्रतिवर्दी जाएं